हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ सब कुशल होंगे। आइए आज आपका अध्याय पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन आगे समझते हैं। हमने यह चर्चा की है कि दो आधारभूत ठोसों के संयोजन से बने ठोसों के पृष्ठीय क्षेत्रफल किस प्रकार ज्ञात किए जाते हैं। अब हम देखेंगे कि इस प्रकार के ठोसों के आयतन किस प्रकार परिकलित किए जाते हैं। ध्यान दीजिए कि पृष्ठीय क्षेत्रफल परिकलित करने में हमने दोनों घटकों यानी ठोसों के पृष्ठीय क्षेत्रफलों को जोड़ा नहीं था, क्योंकि इनको मिलाने की प्रक्रिया में पृष्ठीय क्षेत्रफल का कुछ भाग लुप्त हो गया था, परंतु आयतन परिकलित करने की स्थिति में ऐसा नहीं होगा। दो आधारभूत ठोसों के संयोजन से बने ठोस का आयतन वास्तव में दोनों घटकों के आयतनों के योग के बराबर होता है। आइए इसको उदाहरण द्वारा समझते हैं। पहला उदाहरण, एक जूस बेचने वाला अपने ग्राहकों को आकृति में दर्शाए गिलासों से जूस देता था। बेलनाकार गिलास का आंतरिक व्यास 5 सेंटीमीटर था, परंतु ग्लास के निचले आधार यानी तली में एक उभरा हुआ अर्धगोला था, जिससे गिलास की धारिता कम हो जाती थी। यदि एक ग्लास की ऊंचाई 10 सेंटीमीटर थी तो गिलास की आभासी धारिता तथा उसकी वास्तविक धारिता ज्ञात कीजिए। पाई बराबर तीन दशमलव एक चार लीजिए। आइए इसका हल समझते हैं। चूंकि गिलास का आंतरिक व्यास 5 सेंटीमीटर है और ऊंचाई 10 सेंटीमीटर है, इसलिए गिलास की आभासी धारिता कितनी होगी? Pi R square H. Pi का मान हमने रखा तीन दशमलव एक चार गुना दो दशमलव पाँच गुना दो दशमलव पाँच गुना दस सेंटीमीटर क्यूब, जो बराबर होता है एक सौ छियानवे दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर क्यूब। परंतु इसकी वास्तविक धारिता उपरोक्त धारिता से आधार में बने अर्धगोले के आयतन के बराबर कम है।
अर्थात कमी बराबर है दो बटा तीन पाई आर क्यूब के। इसको भी निकाल लेते हैं। ये बराबर है दो बटा तीन गुना तीन दशमलव एक चार गुना दो दशमलव पाँच गुना दो दशमलव पाँच गुना दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर क्यूब। इसको हम हल करेंगे तो हमें मिलेगा बत्तीस दशमलव सात एक सेंटीमीटर क्यूब। अतः ग्लास की वास्तविक धारिता बराबर होगी आभासी धारिता माइनस अर्धगोले का आयतन। इस प्रकार एक सौ छियानवे दशमलव दो पाँच माइनस बत्तीस दशमलव सात एक यानी एक सौ तिरासी दशमलव पाँच चार सेंटीमीटर क्यूब। ये हमारी वास्तविक धारिता आएगी। आगे देखते हैं प्रश्नावली तेरह दशमलव दो का पहला प्रश्न। जब तक अन्यथा ना कहा जाए पाई का मान बाईस बटा सात लीजिए। प्रश्न है, एक ठोस एक अर्धगोले पर खड़े एक शंकु के आकार का है जिनकी त्रिज्याएं एक सेंटीमीटर हैं तथा शंकु की ऊंचाई उसकी त्रिज्या के बराबर है। इस ठोस का आयतन पाई के पदों में ज्ञात कीजिए। आपको आकृति में दिख रहा है कि ये अर्धगोलाकार एक सेंटीमीटर है और इसकी ऊंचाई, शंकु की ऊंचाई भी एक सेंटीमीटर है। आइए, तो शंकाकार भाग की ऊंचाई h बराबर है शंकाकार भाग की त्रिज्या के, जो है एक सेंटीमीटर। शंकाकार भाग की त्रिज्या r बराबर है अर्धगोलाकार भाग की त्रिज्या के, जो एक सेंटीमीटर है। ठोस का आयतन बराबर होगा शंकाकार भाग का आयतन प्लस अर्धगोलाकार भाग का आयतन। इस प्रकार एक बटा तीन pi r square h plus दो बटा तीन पाई आर क्यूब होगा। अब देखिए, इसमें हम उभयनिष्ठ ले लेते हैं एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर को, और कोष्टक में हमारे पास बचेगा h plus दो आर. इस प्रकार एक बटा तीन पाई गुना एक का वर्ग और ब्रैकेट में एक प्लस दो, ये तीन और ये तीन कट जाएगा और हमें इस प्रकार उत्तर मिलेगा पाई सेंटीमीटर क्यूब। ठीक है बच्चों, सरल था ना? आइए अगला प्रश्न देखते हैं। दूसरा प्रश्न, एक इंजीनियरिंग के विद्यार्थी रचेल से एक पतली एल्युमिनियम की शीट का प्रयोग करते हुए एक मॉडल बनाने को कहा गया, जो एक ऐसे बेलन के आकार का हो जिसके दोनों सिरों पर दो शंकु जुड़े हुए हों। इस मॉडल का व्यास तीन सेंटीमीटर है और इसकी लंबाई 12 सेंटीमीटर है।
यदि प्रत्येक शंकु की ऊंचाई दो सेंटीमीटर हो तो रचेल द्वारा बनाए गए मॉडल में अंतर्विष्ट हवा का आयतन ज्ञात कीजिए। यह मान लीजिए कि मॉडल की आंतरिक और बाहरी विमाएँ लगभग बराबर हैं। आकृति में देखिए, ये पूरी उसकी लंबाई है 12 सेंटीमीटर, यहाँ 2 सेंटीमीटर और ये 2 सेंटीमीटर। अगर हम ये 4 सेंटीमीटर घटा देंगे तो हमें बेलनाकार आकृति की ऊंचाई आएगी 8 सेंटीमीटर। ठीक है, आइए शंकाकार भाग की ऊंचाई h1 2 centimetre दी हुई है। शंकाकार भाग की त्रिज्या r बराबर है बेलनाकार भाग की त्रिज्या के, जो बराबर है तीन बटा दो सेंटीमीटर। आइए इसको हल करते हैं। बेलनाकार भाग की ऊंचाई h2 बराबर होगी 12 माइनस दो गुना शंकाकार भाग की ऊंचाई। इस प्रकार 12 माइनस दो गुना दो, ये हुआ 12 माइनस चार बराबर 8 सेंटीमीटर। मॉडल में अंतर्विष्ट हवा का आयतन बराबर होगा बेलनाकार भाग का आयतन प्लस शंकाकार भाग का आयतन। देखिए यहाँ पर सूत्र हम जानते हैं pi r square H two plus दो गुना एक बटा तीन pi r square H one. इसमें हमने मान रखा पाई गुना तीन बटा दो का वर्ग गुना आठ प्लस दो गुना एक बटा तीन गुना पाई गुना तीन बटा दो का वर्ग गुना दो। इसको हल करके हम पाते हैं ये आएगा अठारह पाई के बराबर और ये आएगा तीन पाई के बराबर। अठारह और तीन हो गया इक्कीस, इस प्रकार इक्कीस पाई बराबर हुआ इक्कीस गुना बाईस बटा सात। सात से हमने इक्कीस को काटा तीन, तीन गुना बाईस हो गया छियासठ सेंटीमीटर क्यूब। समझ में आया बच्चों? प्यारा प्रश्न था ना? आइए अगला प्रश्न करते हैं। एक गुलाब जामुन में उसके आयतन की लगभग तीस प्रतिशत चीनी की चाशनी होती है। 45 गुलाब जामुनों में लगभग कितनी चाशनी होगी यदि प्रत्येक गुलाब जामुन का एक बेलन के आकार का है, जिसके दोनों सिरे अर्ध गोलाकार हैं तथा इसकी लंबाई पाँच सेंटीमीटर और व्यास दो दशमलव आठ सेंटीमीटर है। देखिए आकृति में यहाँ हम एक गुलाब जामुन बना लेते हैं।
इसकी पूरी लंबाई है पाँच और व्यास है दो दशमलव आठ। ये यहाँ पर तो पाँच में से हम ये घटा लेंगे, ये आएगा दो दशमलव दो सेंटीमीटर। अर्धगोलाकार भाग की त्रिज्या आर बराबर होगी बेलनाकार भाग की त्रिज्या के, जो है दो दशमलव आठ बटा दो यानी एक दशमलव चार सेंटीमीटर। अर्धगोलाकार भाग की ऊंचाई बराबर होगी अर्धगोलाकार भाग की त्रिज्या के, जो बराबर है एक दशमलव चार सेंटीमीटर। बेलनाकार भाग की ऊंचाई एच टू बराबर होगी पाँच माइनस दो गुना अर्धगोलाकार भाग की ऊंचाई के। देखिए पाँच माइनस दो गुना एक दशमलव चार, जो हुआ पाँच माइनस दो दशमलव आठ के बराबर, यानी दो दशमलव दो सेंटीमीटर। ठीक है, आइए आगे हल करते हैं। एक गुलाब जामुन का आयतन बराबर है बेलनाकार भाग का आयतन प्लस दो गुना अर्धगोलाकार भाग का आयतन। इसका सूत्र हम जानते हैं, pi r square h plus दो गुना अर्धगोलाकार, दो गुना दो बटा तीन पाई आर क्यूब के। अब देखिए pi r square h plus दो गुना दो चार, चार बटा तीन पाई आर क्यूब हो गया। अब इसमें आप देखिए, इसमें उभयनिष्ठ ले लेते हैं हम पाई आर स्क्वायर, तो हमें कोष्टक में बचेगा एच प्लस चार बटा तीन आर. अब मान रख देते हैं, बाईस बटा सात गुना एक दशमलव चार का वर्ग गुना दो दशमलव दो प्लस चार बटा तीन गुना एक दशमलव चार सेंटीमीटर क्यूब। अब हमें ये तो हुआ एक गुलाब जामुन का आयतन, हमें निकालना है 45 गुलाब जामुनों का आयतन, तो हम इसको 45 से गुना कर देंगे। 45 गुना बाईस बटा सात गुना एक दशमलव चार गुना एक दशमलव चार गुना कोष्टक में दो दशमलव दो प्लस पाँच दशमलव छः बटा तीन सेंटीमीटर क्यूब। इसको आगे हल करते हैं। 45 गुना चार दशमलव चार गुना एक दशमलव चार कोष्टक में छः दशमलव छः प्लस पाँच दशमलव छः बटा तीन सेंटीमीटर क्यूब।
लेकिन हमें दिया है चीनी की चाशनी का आयतन कितना है? 45 गुलाब जामुनों के आयतन का 30 प्रतिशत। इस प्रकार 30 प्रतिशत गुना 45 गुना 4.4 गुना 1.4 और कोष्टक में ये हो गया 12.2 बटा तीन सेंटीमीटर क्यूब। इसको हम हल करके हम पाते हैं, देखिए सत्ताईस दशमलव सात दो गुना बारह दशमलव दो और इसको हम गुना करेंगे, हमें मिलेगा तीन सौ अड़तीस दशमलव एक आठ चार सेंटीमीटर क्यूब। ठीक है बच्चों, आशा करती हूँ समझ में आया होगा। चलिए अगला प्रश्न करते हैं। एक कलमदान घनाभ के आकार की एक लकड़ी से बना है, जिसमें कलम रखने के लिए चार शंक्वाकार गड्ढे बने हुए हैं। घनाभ की विमाएं 15 सेंटीमीटर गुना 10 सेंटीमीटर गुना 3.5 सेंटीमीटर हैं। प्रत्येक गड्ढे की त्रिज्या 0.5 सेंटीमीटर है और गहराई 1.4 सेंटीमीटर है। पूरे कलमदान में लकड़ी का आयतन ज्ञात कीजिए। आप आकृति में देखिए, ये आपके पास घनाभ है और इसमें शंखाकार चार गड्ढे बने हुए हैं जिसमें ये पेन रखे जा सकें। अब देखिए गड्ढे की गहराई h कितनी है, 1.4 सेंटीमीटर। गड्ढे की त्रिज्या r हमें दी हुई है 0.5 सेंटीमीटर। पूरे कलमदान में लकड़ी का आयतन बराबर होगा घनाभ का आयतन माइनस चार गुना गड्ढे का आयतन। ठीक है बच्चों, तो ये हम जानते हैं इसका सूत्र क्या है, L गुना B गुना H माइनस चार गुना एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच। यहाँ हमें मान दिया हुआ है L गुना B गुना H, तो पंद्रह गुना दस गुना तीन दशमलव पाँच माइनस चार बटा तीन गुना बाईस बटा सात गुना एक बटा दो गुना एक बटा दो गुना एक दशमलव चार। इसको देखिए, इसको हम अलग से हल कर लेते हैं और ये हमें मिलेगा 525 माइनस एक दशमलव चार सात, जिसको हम घटा के पाएंगे पाँच सौ तेईस दशमलव पाँच तीन सेंटीमीटर क्यूब। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। एक बर्तन एक उल्टे शंकु के आकार का है।
इसकी ऊंचाई आठ सेंटीमीटर है और इसके ऊपरी सिरे जो खुला हुआ है की त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर है। आप आकृति में देख रहे हैं, यह ऊपर तक पानी से भरा हुआ है। जब इस बर्तन में शीशे की कुछ गोलियां, जिनमें प्रत्येक शून्य दशमलव पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाली गोली डाली जाती हैं, तो इसमें से भरे हुए पानी का एक चौथाई भाग बाहर निकल जाता है। बर्तन में डाली गई शीशे की गोलियों की संख्या ज्ञात कीजिए। बहुत ही प्यारा और महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिए, इसमें पानी है और इसमें इस तरीके की गोलियां अंदर डाली गई हैं, तो एक चौथाई भाग पानी बाहर आ जाता है। ठीक है, इसकी ऊंचाई है आठ सेंटीमीटर। तो शंकाकार बर्तन की ऊंचाई h बराबर है आठ सेंटीमीटर, शंकाकार बर्तन की त्रिज्या आर वन बराबर है पाँच सेंटीमीटर, शीशे की गोली की त्रिज्या are to बराबर है शून्य दशमलव पाँच सेंटीमीटर। आइए इसको आगे हल करते हैं। माना बर्तन में डाली गई शीशे की गोलियों की संख्या n है, इसलिए बाहर निकलने वाली पानी का आयतन बराबर होगा n गुना शीशे की गोली का आयतन। अब देखिए, एक चौथाई गुना एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, ये हमारा सूत्र हुआ। एक हमने एक चौथाई भाग जो पानी भरा हुआ था वो लिया, वो बराबर होगा n गुना चार बटा तीन पाई आर क्यूब के। यहाँ हमने ये शीशे की गोली का आयतन का आयतन के लिए are to लिया है और यहाँ पे हमने त्रिज्या ली है आर वन, ये ध्यान रखना है। अब ध्यान से देखिए, हमारे पास पाई और पाई हमने काट दिया और ये तीन और तीन भी कट जाएगा, तो हमारे पास बचेगा आर वन स्क्वायर एच बराबर है एन गुना ये चार, इससे चार गुना होकर के हो जाएगा सोलह are to का क्यूब। अब हमने इसका मान रख दिया, पाँच गुना पाँच गुना आठ बराबर है एन गुना सोलह गुना शून्य दशमलव पाँच का हमने यहाँ पे उसकी घात तीन और एन बराबर हुआ पच्चीस गुना आठ बटा सोलह गुना शून्य दशमलव पाँच गुना शून्य दशमलव पाँच गुना शून्य दशमलव पाँच। इस प्रकार एन बराबर हुआ पच्चीस गुना आठ गुना सौ।
हमने यहाँ दो दशमलव हटाने के लिए यहाँ पे सौ लिख लिया, बटा सोलह गुना पच्चीस गुना शून्य दशमलव पाँच। और इसको हम हल करते हैं तो हमें मिलेगा n बराबर पाँच सौ बटा पाँच, जो हुआ सौ के बराबर। इसलिए बर्तन में डाली गई शीशे की गोलियों की संख्या सौ है। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न देखते हैं। ऊंचाई 220 सेंटीमीटर और आधार व्यास 24 सेंटीमीटर वाले एक बेलन, जिस पर ऊंचाई 60 सेंटीमीटर और त्रिज्या 8 सेंटीमीटर वाला एक अन्य बेलन आरोपित है, से लोहे का एक स्तंभ बना है। ये देखिए, यहाँ पे एक लोहे का स्तंभ है, उसके ऊपर एक और छोटा लोहे का स्तंभ है। इस स्तंभ का द्रव्यमान ज्ञात कीजिए, जबकि दिया है एक सेंटीमीटर क्यूब लोहे का द्रव्यमान लगभग आठ ग्राम होता है। पाई बराबर तीन दशमलव एक चार लीजिए। बड़े बेलन की त्रिज्या आर वन बराबर है बारह सेंटीमीटर, ये आप देख रहे हैं आकृति में, और बड़े बेलन की ऊंचाई एच वन बराबर है 220 सेंटीमीटर। छोटे बेलन की त्रिज्या are to बराबर है 8 सेंटीमीटर और छोटे बेलन की ऊंचाई एच टू बराबर है 60 सेंटीमीटर। अब इनके मान की मदद से अब हम इसको परिकलित करते हैं। स्तंभ का आयतन बराबर होगा बड़े बेलन का आयतन प्लस छोटे बेलन का आयतन। हमारे पास सूत्र है pi R one square H one plus pi R two square H two. अब देखिए पाई हमने उभयनिष्ठ ले लिया और कोष्टक में हमारे पास बचा आर वन स्क्वायर यानी बारह गुना बारह हो गया एक सौ चवालीस गुना दो सौ बीस प्लस ये हुआ आठ गुना आठ चौंसठ गुना साठ। इस प्रकार तीन दशमलव एक चार गुना पैंतीस हज़ार पाँच सौ बीस मिलेगा और इसको हम गुना करेंगे तो हमें मिलेगा एक लाख ग्यारह हज़ार पाँच सौ बत्तीस दशमलव आठ सेंटीमीटर क्यूब। ठीक है बच्चों, अब हमें इसमें दिया हुआ है एक सेंटीमीटर क्यूब लोहे का द्रव्यमान कितना है? आठ ग्राम। इसलिए एक लाख ग्यारह हज़ार पाँच सौ बत्तीस दशमलव आठ सेंटीमीटर क्यूब लोहे का द्रव्यमान कितना होगा? इसको हम आठ से गुना कर देंगे। एक लाख ग्यारह हज़ार पाँच सौ बत्तीस दशमलव आठ गुना आठ, जो बराबर होगा आठ लाख बयानवे हज़ार दो सौ बासठ दशमलव चार ग्राम।
और इसको हम किलोग्राम में बदलेंगे तो हम इसको हज़ार से भाग कर देंगे तो हमें मिलेगा आठ सौ बानवे दशमलव दो छः दो किलोग्राम। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। एक ठोस में ऊंचाई 120 सेंटीमीटर और त्रिज्या 60 सेंटीमीटर वाला एक शंकु सम्मिलित है, जो 60 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक अर्धगोले पर आरोपित है। इस ठोस को पानी से भरे हुए एक लंबवृत्तीय बेलन में इस प्रकार सीधा डाल दिया जाता है कि वह बेलन की तली को स्पर्श करे। यदि बेलन की त्रिज्या 60 सेंटीमीटर है और ऊंचाई 180 सेंटीमीटर है तो बेलन में शेष बचे पानी का आयतन ज्ञात कीजिए। है ना प्यारा प्रश्न? आइए देखते हैं कैसे हल करेंगे। अर्धगोलाकार भाग की त्रिज्या बराबर है शंकाकार भाग की त्रिज्या के, जो बराबर है बेलनाकार भाग की त्रिज्या के, यानी 60 सेंटीमीटर। बेलनाकार भाग की ऊंचाई h1 हमें दी हुई है, जो बराबर है 180 सेंटीमीटर। शंकाकार भाग की ऊंचाई h2 भी हमें दी हुई है 120 सेंटीमीटर। आइए अब इसकी मदद से हम हल करते हैं। बेलन में शेष बचे पानी का आयतन बराबर होगा बेलन का आयतन माइनस कोष्टक में अर्धगोलाकार भाग का आयतन प्लस शंकाकार भाग का आयतन। अब हम इनके सूत्र लिख देते हैं। Pi r square H one minus कोष्टक में दो बटा तीन पाई आर क्यूब प्लस एक बटा तीन pi r square H two. अब देखिए हमारे पास हमने मान रखा पाई गुना साठ का वर्ग गुना एक सौ अस्सी माइनस कोष्टक में दो बटा तीन गुना पाई गुना साठ का साठ की घात तीन प्लस एक बटा तीन गुना पाई गुना साठ का वर्ग गुना एक सौ बीस। अब इसको हम हल कर लेते हैं। पाई गुना साठ गुना साठ कोष्टक में एक सौ अस्सी माइनस इसको हल करने पे हमें मिलेगा चालीस प्लस ये भी होगा चालीस। इस प्रकार हम देखेंगे बाईस बटा सात गुना साठ गुना साठ गुना सौ मिलेगा हमें। 180 में से 80 घटा देंगे, 100 आ जाएगा। तो बच्चों ये बराबर हुआ 22 गुना तीन लाख साठ हज़ार बटा सात सेंटीमीटर क्यूब के, और इसको हम हल करेंगे तो हमें मिलेगा उन्यासी लाख बीस हज़ार बटा सात सेंटीमीटर क्यूब। इसको और हम भाग दे देंगे और ये सेंटीमीटर क्यूब में आएगा, और इसको अगर हम जब मीटर क्यूब में बदलेंगे तो हमें संख्या आएगी एक दशमलव एक तीन एक मीटर क्यूब। चलिए अगला प्रश्न करते हैं। एक गोलाकार कांच के बर्तन की एक बेलन के आकार की गर्दन है जिसकी लंबाई आठ सेंटीमीटर है और व्यास दो सेंटीमीटर है, जबकि गोलाकार भाग का व्यास है। इसमें भरे जा सकने वाली पानी की मात्रा मापकर एक बच्चे ने यह ज्ञात किया कि इस बर्तन का आयतन 345 सेंटीमीटर क्यूब है। जांच कीजिए कि उस बच्चे का उत्तर सही है या नहीं। यह मानते हुए कि उपरोक्त मापन आंतरिक मापन है और पाई बराबर है तीन दशमलव एक चार। आकृति में आप देख रहे हैं, आपको ये गोलाकार है और ये बेलनाकार आकृति है जिसकी ऊंचाई है आठ सेंटीमीटर और त्रिज्या हमारे पास आएगी दो बटा एक। देखिए गोलाकार भाग की त्रिज्या आर वन हमें दे रखी है चार दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर। बेलनाकार भाग की ऊंचाई एच हमें दी है आठ सेंटीमीटर और बेलनाकार भाग की त्रिज्या are to होगी एक सेंटीमीटर। ठीक है, आइए अब हम हल करते हैं। बर्तन का आयतन बराबर होगा गोलाकार भाग का आयतन प्लस बेलनाकार भाग का आयतन। अब देखिए इसका हमें सूत्र पता है जो बराबर है चार बटा तीन pi R one cube plus pi R two square H. चार बटा तीन पाई, इसका मान हमें दिया था आठ दशमलव पाँच बटा दो की घात तीन प्लस पाई गुना एक का वर्ग गुना आठ। इसको हम हल करेंगे चार बटा तीन गुना तीन दशमलव एक चार गुना छिहत्तर दशमलव सात सात प्लस कोष्टक में आठ गुना तीन दशमलव एक चार। इसको हल करके हम पाते हैं तीन सौ इक्कीस दशमलव तीन नौ दो प्लस पच्चीस दशमलव एक दो। इसको जोड़ेंगे तो हमें मिलेगा तीन सौ छियालीस दशमलव पाँच एक सेंटीमीटर क्यूब। अब याद आया आपको बच्चे ने कितना निकाला था? तीन सौ पैंतालीस। अतः उस बच्चे का उत्तर सही नहीं है। ठीक है बच्चों, आइए अब समय है गृह कार्य का। प्रश्न ले लीजिए। पहला प्रश्न, त्रिज्या आठ सेंटीमीटर और ऊंचाई 12 सेंटीमीटर वाले एक शंकु को उसकी अक्ष के मध्य बिंदु से होकर जाने वाले और आधार के समांतर तल द्वारा दो भागों में विभाजित किया जाता है। दोनों भागों के आयतनों का अनुपात ज्ञात कीजिए। दूसरा प्रश्न, भुजा सात सेंटीमीटर वाले एक ठोस घन में सात सेंटीमीटर ऊंचाई और तीन सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक शंकु के आकार का छेद किया गया है। शेष ठोस का आयतन ज्ञात कीजिए। तीसरा प्रश्न, एक सात सेंटीमीटर व्यास वाले बेलनाकार बीकर जिसमें कुछ पानी भरा है में एक दशमलव चार सेंटीमीटर व्यास वाले कंचे डाले जाते हैं। कंचों की वह संख्या ज्ञात कीजिए जिनको बीकर में डालने से पानी का स्तर पाँच दशमलव छः सेंटीमीटर ऊपर उठ जाएगा। अगला प्रश्न, एक ठोस खिलौना ऐसे आकार का है जैसे कि एक अर्धगोले पर एक लंब वृत्तीय शंकु रख दिया गया है। शंकु की ऊंचाई चार सेंटीमीटर है और आधार का व्यास आठ सेंटीमीटर है। इस खिलौने का आयतन ज्ञात कीजिए। यदि इस खिलौने के परिगत कोई घन है तो उस घन और खिलौने के आयतनों का अंतर ज्ञात कीजिए। साथ ही इस खिलौने का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल भी ज्ञात कीजिए। ठीक है बच्चों, कोशिश करिएगा, आप कर पाएंगे। आइए अब सारांश देख लेते हैं। आज हमने सीखा ठोस अर्धगोला। यदि अर्धगोले की त्रिज्या आर है तो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर होगा दो पाई आर स्क्वायर. कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर होगा तीन पाई आर स्क्वायर तथा आयतन बराबर होगा दो बटा तीन पाई आर क्यूब. ठीक है, गोलाकार खोल शेल का आयतन, इसका फॉर्मूला है चार बटा तीन पाई कोष्टक में R one cube minus R two cube.
जहां R1 और R2 क्रमशः बाहरी और आंतरिक त्रिज्याएं हैं। ठीक है बच्चों, आशा करती हूँ आपको आज का पाठ समझ में आया होगा। ठीक है, अभ्यास कीजिएगा। धन्यवाद।